पहले इस कोश्चन को स्टार्ट करते हैं एक और कोश्चन डेप्रिसीशन का इस काक्रेशन को झाल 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 देखिए आपके सामने कुश्चन है पढ़ ले कुश्चन हलाकि आपने कर लिया होगा लेकिन फिर भी एक बार मैं पढ़ के कर देता हूँ आपको ये कुश्चन क्या कहता है कुश्चन में एक सेकंड हैंड मसीनरी एक दो दो हजार अठारा हूँ एक सेकंड हैंड मसीनरी खरीदा पेड एंड पेड फोर हॉलिंग पांच हजार इंस्टॉलेशन कम्प्लीट तो भीया इस्पेंट कर दिया है इस पे पुरानी मसीन खरीदो अगर यही खर्चा न आप करते जैसे कि हमने फरवरी में खरीदा और खर्चा आप मार्च में करते सपोस करो तो वो खर्चा एड नहीं होगा खर्चा कौन सा एड होगा जो खर्चा खरीदते समय किया गया इस बात का धियान रखना है ठीक है कि इस्पेंट कितने कर दिये ग्यार और पांच सोलह हजार रुपए टोटल कर देते हैं कि इसोलह हजार एंड विच वास कंप्लीटिड वाइकत्यस तीन दो हजार अठारा और यह मसिंडरी चलने लाइक हो गया एकत्यस तीन दो हजार अठारा से यह मसिंडरी रेडिटी यूज हो गया समझ रहे हूं धरीदा था मैंने फरवरी में पूरा फरवरी गया और पूरा मार्च किया इसमें खर्चा करने के बाद हमारा 66,000 रुपए का 31 मार्च अब सबसे बड़ा कुश्चन जो है यहां पर कैसा डेप्रीशेशन हम इस दिन से चार्ज करेंगे यह डेप्रीशेशन हम इस दिन के बाद से चार्ज करेंगे बताइए आगे क्या कहता है 66 चलिए आगे देख लेते हैं दा कंपनी प्रवाइड अप्रीशेशन मसीन पे 15% डिमनी सिंग बैलेंस मेथड बैलेंस मेथड फ्रॉम दा डेट अफ पुट तू यूज एक शब्द है यहां पे पुट तू यूज पुट तू यूज का मतलब क्या होता है जिस दिन से आप एसेट्स को इस्तमाल करना चालू करते हो उसे बोला जाता है पुट तू यूज तो मीन्स आपने एसेट्स को इस्तमाल करना चालू कब से कर दिया जब आपके लिए वो क्या हो चुका है ready हो चुका है book 31 December को every year close होगा 110-2019 को repair work चला है 110-2019 में कुछ समय बाद repair carried किया है machine पे 5000 तो दूसरा question क्या ये 5000 रुपे ये add-on होगा मैंने क्या कहा कि जब कभी कोई भी machinery आप खरीते हो खरीते टाइम पे XYZ कोई भी expense हो वो add हो जाएगा उसके further बाद कोई भी खर्चा होता है जो कि major capital expenditure नहीं है वो add नहीं होगा paid the same sir इसका कोई मतलब नहीं होता है the machine was sold 31-10-2020 में 11,000 का and 1000 रुपे paid आपका dismantling charge मतलब भी है जब मैं 11,000 का बेच रहा था जैसे मैं यह इसी बेचू किसी को तो मैं उतार के नहीं दे सकता उसको मेरे पास जो इसी लगा हुआ है है ना पहले वो बुलाऊंगा वो proper तरीके से gas waste का निकाल के देगा तो dismantling का मतलब होता है कि उस चीज को fitting है उस चीज को खतम करने को dismantling बोल जाता है कोई बताईए डाउट है अगर बुक दिखाई है पहले एक पर आप question पढ़ लिजे को कोई डाउट है question में नहीं अब फाइनली अगर देखा जाए तो machinery की कीमत जो है ना इस date पे यानि यह जो value 31 March है तो यानि अगर मैं आपसे कहूं के 14 2018 में हमारे पास machinery 66000 का है तो यह कहना गलत नहीं होगा और depreciation साल के end में लगेगा that is 31 12 2018 तो 66000 पे 15% rate के हिसाब से 66000 पे पंदरा डिवाइड बाइंड बाइंड इंट्व नाइन बाइंड ट्वेल नाइन मत कितने 7025 माइनस करके बचेगा balance 55 इसके बाद अगें 31 12 2019 जो हमने assets बेचा है ना उसका date याद रखना 110 2019 को बेचा है फिर depreciation diminishing है 58575 पे 15% that is 87 अब देखो 110 19 को बेचा है राइट तो ये तो 18 था 19 अब ये 12 हो गया आपको पहले decide करना होगा कि मसीन दी में पूरे साल का depreciation लगेगा या पहले ही मसीन कब sold हुए है तो इसका मतलब हम 31 12 तक तो depreciation लगा सकते हैं या नहीं लगा सकते हैं 12 तक नहीं लगा सकते हैं क्योंकि ये assets पिक गया है तो that's why depreciation तो लगेगा इस पे सरिफ और सरिफ 10 2019 क्योंकि ये है 119 ध्यान से देखो balance को तो क्योंकि January आ गया और year change हो गया तो कितने महिने का लगेगा 10 तक देखा जाए तो total 9 month का depreciation again लग जाएगा अठावन 575 पे 10 है हाँ 30 September है न तो January, February, March, April, May, नहीं 10 का क्यों लगेगा 9 का ही लगेगा एक 10 को तो बेची ही दिया उसने देखो 15% ये लग गया हमारा 6590 तो ये आ गया हमारा 51985 अब इसको आपने sold कर दिया सर जब बेचा कितने का बेचा आपका भले ही एक हजार तो dismantle लग गया 11,000 रुपए आपको मिले थो तो ultimately आपने 10 का ही बेचा न एक हजार तो कटी गए तो means आपके 10,000 ही जेव में आए तो आपका loss हो गया 41,900 बस इस question के अंदर mean खास बात क्या था question करने में सर इस question के अंदर खास बात था कि हमने खरीदा किसी और दिन और depreciation चार्ज किसी और दिन से किया और एक repair भी major part आगया बीच में इंस्टॉलेशन चार्ज टोटल 16,000 और 31,12,18 को बाई साइड में लग जाएगा depreciation कितना लग गया 7,425 66,000 और ये भी आगया 66,000 और by balance cd माइनस करके आजाएगा हमारा 5,8 5,7,5 31,12,18 अब क्या date आजाएगा 1,1,19 to balance pd 58,5,7,5 अब depreciation लगेगा कब 1,10,19 by depreciation सर कितना लगा 6,5,90 by bank से आपने बेच दिया कितने का अब देखो bank से बेचने के दो कारण ने या तो अब 10 का बेचो या 11 का बेचो अगर 11 का बेचते हो तो इदर खर्चा भी दिखाना पड़ेगा आपको ठीक है तो हम सीधा 10 का ही मानेंगे dismantle charge को हटा के फिर by हमारा profit and loss से क्या हो गया loss कितने हो गए एक तालिस हजार नौ सो पिच्यासी यह सारा काम हुआ है 31 बारा 31 स्वारी एक एक दस को ही हुआ है ठीक है अब कुछ बचा नहीं दोनों साइट एक्जेक्ली सेम हा जाएगा यह फाइब एट फाइब सेवन फाइब फाइब एट फाइब सेवन फाइब बताइए कोई डाउंट क्लिए रहे है कितना है अच्छा एक दस को रिपेर हुआ है मैंने रिपेर वाले दिन बेच दिया इसको चलो ध्यान ने दिया एक दस बीस को रिपेर हुआ है मतलब बेचा है ना एक दस बीस यानि तो और डैप लगेगा फिर तो मैं थोड़ा चेंज कर रहा हूँ यहाँ पर तो 31, 12, 19 में डैप लगेगा फूरे 15 परसेंट आवन पांसो के चत्रा इंटो 2020 अब दस महिने का लग जाएगा ना इसक्स टू टू फूर यहाँ तिर तालिस पांसो पैसट एक दा 31, 10, 2020 और बेचा कितने का तो लास कितने का आगे तैतेस पांसो पैसट बस यह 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 बढ़ गया बागी कॉंसर्ट पूरा सेम है तो यहाँ पर बस डैप्रीशेशन चेंज कर देता है चलिए यह हो जाएगा 31, 12 और पास 87, 86 और 31, 12 को ही बाए बैलेंस सीदी 49, 7, 8, 9 एक एक पीस टू बैलेंस 49, 7, 8, 9 अब बिख जाएगा ना 31, 10 को बाए डैप्रीशेशन सर्सिक्स टू टू फोर 31, 10 को बाए बैंक से सेल 10,000 और 31, 10 को ही बाए प्रॉफिट और लॉस से लॉस अब लॉस भी चेक कर ले ना अब यह मैच हो जाएगा गया और टेट का मिस्टेक हो गया अरुफिम क्या था यह डैट बेचने का यह वाला है और मैंने यह वाला डेट देख लिया था बस से ना मिस्टेक ह। सो सोल्ड जो बेचने का टेट है एक अत्यस दस दो हजार पीस ठीक है करेक्ट कर लिजेगा इसको नोटिंग तो क्या नहीं होगा चलिए अभी देखते हैं एक और कोशन करेंगा स्क्रीन क्लियर नहीं है ओके नाव चेक करिये स्क्रीन क्लियर हो गई होगे प्लीज चेक करिये अभी चेक करिये क्लियर हो गई स्क्रीन don't worry ये वीडियो आपको clean upload मिलेगा ठीक है बाकी मेरा मानना है ये तो मैंने questions कर दिया है आप self करेंगे तो ज्यादा बढ़िया रहेगा